Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दौरान हम Fundamentals Of Soil Science में Soil Moisture Regimes और साथ में Soil Temperature Regimes के बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आपने पिछले वीडियोस देखे हैं तो आप जानते होंगे कि ये हम सीरीज़ जो कंटिन्यू कर रहे हैं वो है Soil Classification के ऊपर। तो soil, uh, Soil Classification के अंदर हमने अब तक soil के अर्ली सिस्टम्स जो हैं क्लासिफिकेशन की उन्हें जाना है, साथ में मॉडर्न सिस्टम्स को जाना है और साथ में हमने डायग्नोस्टिक होरिजन्स जो होते हैं उनमें Epipedon और endopedon के बारे में बात कर ली है। तो आज हम बात कर रहे हैं Soil Moisture Regimes और Soil Temperature Regimes की। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये दो टॉपिक जो है ये भी Soil Classification से इसलिए जुड़ा हुआ है क्योंकि आप भी जानते हैं कि मॉइस्चर और टेम्परेचर दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं एक तरह से प्लांट की ग्रोथ के लिए। तो प्लांट की ग्रोथ के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है और हम इन्हें मेजर भी कर सकते हैं कि भाई हम soil के अंदर मॉइस्चर किस वक्त कितना है ये मेजर कर सकते हैं, साथ में टेम्परेचर भी किस वक्त कितना है इसे हम मेजर कर सकते हैं। तो मॉइस्चर और टेम्परेचर के बिहाफ पे जब हम soil को क्लासीफाई कर देते हैं, उसका क्लासिफिकेशन करते हैं, तो उसका क्लासिफिकेशन का ये जो पर्टिकुलर सिस्टम जो हम कह सकते हैं, तो उस सिस्टम के लिए यहाँ वर्ड हम रेजीम यूज़ कर सकते हैं। तो इस रेजीम वर्ड के रूप में हम देख रहे हैं कि आज हमें पढ़ना है Soil Moisture Regime और Soil Temperature Regime. तो आपको ये बात समझ आ चुकी होगी कि अब हमें मॉइस्चर और टेम्परेचर के बिहाफ पे soil का क्लासिफिकेशन देखना है। तो इसी से रिलेटेड मैंने यहाँ एक लाइन लिखी है कि moisture and temperature are used to classify soil at different category levels. हमें soil को डिफरेंट कैटेगरी लेवल्स के अंदर क्लासीफाई करना है, किसके बिहाफ पे? मॉइस्चर और टेम्परेचर के बिहाफ पे। ओके, तो आज इस वीडियो के दौरान हम Soil Moisture Regimes में पांच मेन Soil Moisture Regimes के बारे में बात करेंगे और साथ में हम छः यानी सिक्स Soil Temperature Regimes के बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही अगर इस वीडियो से पहले के वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि Soil Moisture Regimes क्या होते हैं, एस एम आर क्या होते हैं। वैसे तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन के रूप में बता ही दिया कि हम क्या है एक तरह का सिस्टम पढ़ने वाले हैं जिसके बिहाफ पे हम, अच्छा मॉइस्चर का एक तरह से मॉइस्चर के बिहाफ पे हम soil को क्लासीफाई कर सकें, है ना। तो मॉइस्चर के बिहाफ पे, मॉइस्चर का मतलब आपको समझ आता है कि भाई पानी यानी वाटर, पानी अवेलेबल है प्लांट्स को तब तो हम soil को कह देंगे मॉइस्ट, पानी अवेलेबल नहीं है प्लांट्स को तो हम कह देंगे उसे ड्राई। मतलब पौधे के हिसाब से चल रहे हैं हम, प्लांट की ग्रोथ के हिसाब से चल रहे हैं कि प्लांट की ग्रोथ के लिए अगर soil के अंदर वाटर अवेलेबल है अच्छे से, है ना, तो उस कंडीशन में हम soil को मॉइस्ट कंसिडर कर रहे हैं, और अगर अवेलेबल नहीं है तो उसे हम उसे ड्राई कंडीशन में मान रहे हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ कि Soil Moisture Regimes के अंदर हम पढ़ते हैं, अच्छा इसे शॉर्ट में एस एम आर कह सकते हैं, Soil Moisture Regime refers to the presence और absence of water in a soil, पानी प्रेजेंट है या एब्सेंट है at different times of a year, पूरे एक साल के अंदर पानी एब्सेंट है या फिर प्रेजेंट है, तो उसके बिहाफ पे हम Soil Moisture Regimes को डिफाइन करते हैं। अब हम देखते हैं कि मेन आपको जैसा कि मैंने बताया कि soil is considered moist when it is not, uh, when it is at moisture tension of less than 1500 kilo pascal. इसको छोड़ो, पहले ये समझो कि soil is, uh, considered moist. Soil को हम मॉइस्ट कब कहेंगे? जब आपको समझ आया पानी को, uh, पानी जो है वो पौधे को अवेलेबल हो, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ हम उसे मेजर करते हैं टेंशन के ऊपर। टेंशन के ऊपर किसकी टेंशन के ऊपर? तो हम देख रहे हैं मॉइस्चर टेंशन के ऊपर। मॉइस्चर टेंशन मतलब ये हो गया कि soil पानी को कितना मजबूती से पकड़ के बैठी है। soil का पार्टिकल पानी को इतना मजबूती से पकड़ के, इतना प्रेशर के साथ पकड़ के बैठा है कि वो प्लांट को दे ही नहीं रहा, मतलब प्लांट उसको खींच ही नहीं पा रहा। समझने का कोशिश करिए आप इसे कि ये कॉन्सेप्ट आपको soil वाटर वाला जो कंप्लीट हम, अ, बात करेंगे, soil वाटर का जो कंप्लीट लेक्चर्स होंगे उनके अंदर भी हेल्प करेगी ये कॉन्सेप्ट कि soil का पार्टिकल है जो मतलब देखते हैं हम पानी को इतना मजबूती से पकड़ के बैठा है कि उसे इतना किलो पास्कल देना पड़ेगा, मतलब, अ, 1500 किलो पास्कल, जिसे हम बार के अंदर, बार वाली यूनिट के अंदर कहें तो 15 पास्कल, 15 बार, 15 बार का प्रेशर जो है कहीं ना कहीं उसे लेना पड़ेगा, तब जाके वो पानी जो है प्लांट को अवेलेबल हो पाएगा या soil पार्टिकल से अलग हो पाएगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर ये मॉइस्चर 1500 किलो पास्कल से कम है, ये प्रेशर, ये प्रेशर 1500 किलो पास्कल से कम है तो प्लांट उसे इजीली ले सकता है, तो इजीली ले सकता है तो इस कंडीशन को हम मॉइस्ट कह रहे हैं, ठीक है। और अपोजिट आप समझ गए कि 1500 किलो पास्कल से ज़्यादा मजबूती soil पार्टिकल उसको पकड़ के बैठा है कि मैं नहीं दूँगा पानी, तो फिर कहने का मतलब उस कंडीशन में हम उसे क्या मान रहे हैं, ड्राई मान रहे हैं। अब soil का पार्टिकल देखो ऐसा वास्तव में नहीं होगा कि वो देगा नहीं, हकीकत ये है कि हम कह रहे हैं कि पानी इतना कम अवेलेबल है soil के चारों तरफ, soil पार्टिकल के चारों तरफ मॉइस्चर की इतनी पतली लेयर है कि वो प्लांट को अवेलेबल नहीं हो पा रही, तब उस कंडीशन में से हम ड्राई कंसिडर कर रहे हैं। और अगर वो 1500 किलो पास्कल से कम प्रेशर है यानी पानी ज़्यादा अवेलेबल है, तब उसे हम मॉइस्ट कंसिडर कर रहे हैं। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो ये कहने का मतलब ये हो रहा है कि when it is moisture tension of 1500 kilo pascal और मोर विद इन SMCS, है ना, ये वाली बात यहाँ तक समझ आ गई होगी, 1500 किलो पास्कल से ज़्यादा है या कम है, है ना। अब यहाँ लिखा है विद इन, किसके अंदर, SMCS के अंदर। अब ये क्या नहीं बोला है, SMCS का मतलब है soil moisture control section. Note कर लीजिए कॉपी में, soil moisture control section. Soil moisture control section को मैंने यहाँ नीचे डिफाइन किया है कि soil moisture control section is defined as the depth limits, is defined as the depth limit, ये एक तरह की डेप्थ लिमिट के रूप में इसे डिफाइन किया जाता है of the soil that regulates the moisture supply, जो कि रेगुलेट कर रहा है, रेगुलेट कर रहा है या कंट्रोल कर रहा है। SMCS में क्या, सी का मतलब कंट्रोल, तो ये रेगुलेट या कंट्रोल कर रहा है द मॉइस्चर सप्लाई, कि मॉइस्चर कितना सप्लाई हो सकता है, अ, प्लांट को, है ना।
And depends on the soil texture. और डिपेंडेंट किस पे होता है ये S M C S? Soil के टेक्सचर पे डिपेंडेंट होता है, यानी soil लोमी है, सैंडी है या क्ले है, किस तरह की है, तो उसके ऊपर ये डिपेंडेंट होता है S M C S. S M C S मतलब एक तरह की डेप्थ है। देखिए इसके अंदर हम दो तरह की बाउंड्रीज पढ़ते हैं। एस एम सी एस के अंदर एक अपर बाउंड्री होती है, एक लोअर बाउंड्री होती है। अपर बाउंड्री को इस तरह से डिफाइन किया जाता है कि ड्राई soil अगर पॉइंट, अ, दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर यानी टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के पानी से अगर वो, अ, भीग जाती है, यानी मॉइस्चर्ड हो जाती है, है ना, तो उस मतलब दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का ही जो हमने पानी दिया, इसे हम कंट्रोल सेक्शन की अपर बाउंड्री कहेंगे। और अगर हमने सेवेंटी, अ, सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर तक भी पानी दिया और उससे soil अगर क्या हुई, मॉइस्चेंट हुई यानी भीग गई, तब उस कंडीशन में हम उसे क्या कहेंगे, उसकी लोअर बाउंड्री कहेंगे। अब कुछ समझ में नहीं आ रहा है ये वाली लाइन्स में क्या बक रहा हूँ, तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। आप इसी तरह से समझ सकते हैं कि सॉइल मॉइस्चर, अ, कंट्रोल सेक्शन एक तरह का ऐसा सेक्शन है जो कि अवेलेबल कराता है प्लांट, जो इसके ऊपर डिपेंडेंट है पानी कितना अवेलेबल होगा या नहीं होगा, है ना। और इस सेक्शन के, इस लिमिट्स के बिहाफ पे, इस पानी के ले-, डेंथ, अ, डेप्थ के बिहाफ पे हम कह रहे हैं कि अगर पंद्रह सौ किलो पास्कल से ज़्यादा प्रेशर मिल रहा है तो ड्राई कंडीशंस कह दो soil को, और अगर कम प्रेशर है यानी पानी, अ, ईजिली अवेलेबल है प्लांट को तो उसे क्या कह दो, मॉइस्ट कंडीशंस कह दो, ठीक है। तो मॉइस्चर, Soil Moisture Regime में एक इस तरह का एक कॉन्सेप्ट है जो हमें समझ में आना चाहिए, ठीक है। और हम देखते हैं the S M R can be defined in the terms of S M C S. S M R को Soil Moisture Control Regimes की टर्म्स में डिफाइन किया जा सकता है, क्योंकि रेजीम्स क्या है, अवेलेबिलिटी को ही रेगुलेट करने के वाला एक सेक्शन ही है, है ना। तो S M C S remains moist within the moisture tension between, अच्छा इसकी एक रेंज अगर हम बताएं, है ना, पंद्रह सौ किलो पास्कल तो आपको समझ आ गया कि भाई पंद्रह सौ किलो पास्कल से अगर हम कह रहे हैं कि अगर टेंशन कम है तो उसे मॉइस्ट कह दो, ज़्यादा है तो उसे क्या कह दो, हम देख रहे हैं पंद्रह सौ किलो पास्कल से हम देख रहे हैं कम है तो उसे मॉइस्ट कह दो और ज़्यादा है तो उसे ड्राई कह दो। लेकिन अगर हम बात करें कि इसके बीच की एक रेंज बताएं हम, रेंज तो उस प्रेशर की या मॉइस्चर टेंशन की एक रेंज बताएं तो वो हो सकती है तैंतीस किलो पास्कल से, तैंतीस किलो पास्कल मतलब थर्टी थ्री थाउजेंड पास्कल, है ना, या फिर इसके बार में अगर हम कहें तो वन बाय थ्री बार भी इसे कहा जाता है। तो हम देख रहे हैं कितना, पंद्रह सौ किलो पास्कल यानी पंद्रह बार, मतलब वन बाय थ्री बार से फिफ्टीन बार के बीच में ये जो होता है वाटर, इसे अवेलेबल वाटर कहते हैं हम, है ना। आगे आने वाले वीडियोस के अंदर या जब आपने हो सकता है पढ़ रखा हो soil वाटर का टॉपिक, तो उसमें भी आप जानते होंगे कि यहाँ हम इसे, अ, फी-, अ, फील्ड कैपेसिटी वाली लिमिट्स के रूप में पढ़ते हैं कि फील्ड कैपेसिटी मतलब यही होता है कि हमने इरिगेशन वाटर दे दिया हम वहाँ इरिगेशन के रूप में समझते हैं कि हमने इरिगेशन दे दी, उसके बाद 24 घंटे के बाद पानी जितना नीचे जाना था, ग्रेविटी के रूप में नीचे जाना था, चला गया, उसके बाद भी पानी कितना soil के अंदर अवेलेबल है प्लांट्स के लिए, तो उसे हम वहाँ फील्ड कैपेसिटी के रूप में समझते हैं। तो वही कॉन्सेप्ट वास्तव में यहाँ भी जुड़ रहे हैं एक तरह से कि <clears throat> moisture tension available at the 33 kelvin pascal, या हम कह सकते हैं वन बाई थ्री बार से 15 बार के बीच में जो अवेलेबल है उसे हम देख सकते हैं, वो एक तरह का Soil Moisture Regime है, मतलब वो प्लांट्स के लिए अवेलेबल वाटर है, ठीक है। तो इस तरह से हमने कुछ बातें जानी Soil Moisture Regimes के बारे में, और अब इसके हम टाइप्स के बारे में बात करने वाले हैं। ओके, तो चलिए अब हम बात करते हैं types of Soil Moisture Regimes के बारे में, है ना, कि नेचर में कितने तरह के हम देखते हैं Soil Moisture Regimes exist करते हैं। तो देखते हैं in nature there exist 3 dominant Soil Moisture Regimes. तीन मेन Soil Moisture Regimes होते हैं, जिसमें से सबसे पहला हम कह सकते हैं सैचुरेटेड, दूसरा हम कह सकते हैं नॉन लीचिंग, और तीसरा हम कह सकते हैं लीचिंग। अब हो सकता है आपके दिमाग में आए कि वीडियो के स्टार्टिंग में आपने बोला था कि 5 Soil Moisture Regimes बताओगे, तो यहाँ 3 ही क्यों लिखी है, आएगा अभी आपको समझ में आएगा, थोड़ी देर पेशेंस रखिए, है ना। तो पहले इन तीन को अच्छे से सुन लीजिए। तो हम देख रहे हैं सैचुरेटेड कंडीशंस, आप जानते होंगे तब कहते हैं हम soil में, जब conditions when the soil pores are completely filled with water, soil particles के बीच में जो गैप होता है जहाँ जनरली soil एयर होती है, तो उसको हटा के अगर पूरी तरह से वहाँ पे पानी भर चुका है, है ना, कंप्लीट अगर वो फिल्ड है पानी यानी वाटर से, then resulting in the anaerobic condition, क्योंकि वहाँ एयर हट चुकी है तो उसे एनारोबिक कंडीशंस कह सकते हैं हम। एनारोबिक मतलब जहाँ ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी कम हो गई या ख़त्म हो गई, तो उस कंडीशन में हम उसे सैचुरेटेड कंडीशंस कहेंगे। तो ऐसे मॉइस्चर रेजीम्स, है ना, जहाँ पानी बहुत सारा लबालब भी भर दिया तो वो भी प्लांट के लिए ठीक नहीं होगा, प्लांट उसे, प्लांट की ग्रोथ के लिए सही नहीं है, तो not good for the normal plant growth, ये प्लांट ग्रोथ के लिए ये भी कंडीशन सही नहीं है। तो ये सैचुरेटेड कंडीशंस जो है इसे टैक्सोनॉमिकली कौन सा रीजन कहेंगे, तो इसे Aquic रीजन कहेंगे, है ना। तो इस बोर्ड, इस पूरे कॉलम में सबसे इंपॉर्टेंट यही है टर्म Aquic, है ना। तो Aquic मतलब सैचुरेटेड कंडीशंस याद रखनी है हमें, ठीक है। और नॉन लीचिंग के लिए कौन सी टर्म है, Aridic. Aridic का मतलब आप समझते हैं, एरिड, एरिड रीजन दिमाग में बोलते ही आपके मेरे ख्याल से एक, अ, सूखे इलाके की इमेज बनती होगी, है ना। तो एरिड रीजन के अंदर आप समझ सकते हैं कि जहाँ लीचिंग नहीं होती, लीचिंग नहीं होती, उल्टा पानी ऊपर ही निकल लेता है, यानी इवेपोरेशन और ट्रांसपायरेशन ज़्यादा होता है। तो यानी where water moves not into S M C S, soil moisture control regime में नहीं जाता, अ, sorry soil moisture control section में ना जाकर for a very short period time पानी जाता है, लेकिन बहुत कम पीरियड के लिए जाता है इस सेक्शन के अंदर, and gets completely withdrawn, withdraw कर लिया जाता है, बाहर निकाल लिया जाता है बाय, बाय हाई इवेपोट्रांसपायरेशन, इवेपोरेशन और ट्रांसपायरेशन की वजह से पानी विड्रॉ ज़्यादा हो जाता है। इन कंडीशंस को हम टेक्सोनॉमिकली क्या कहेंगे, एरिडिक कहेंगे। तो नॉन लीचिंग मतलब एरिडिक कंडीशन है। और तीसरी कंडीशन जो है वो क्या है, वो है लीचिंग कंडीशन, है ना। यहाँ हमने क्या कहा था, सैचुरेटेड कंडीशन, पानी टिक गया, नीचे भी नहीं जा रहा ऊपर भी नहीं जा रहा, तो वो सैचुरेटेड कंडीशन। ऊपर चला गया तो उसे कह दिया नॉन लीचिंग, नीचे चला जाए तो उसे लीचिंग कह देंगे। लीचिंग का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया है कि सोलम से ही कुछ अलग हो जाता है, तो उसे हम एक तरह से सोलम मतलब ए बी सी सॉइल जो ओरिजिन्स होते हैं। तो where water moves into the soil almost throughout the year, जब पानी मूवमेंट दिखा रहा है तो उस कंडीशन में if not frozen, अगर वो फ्रीज नहीं हुआ है, फ्रोजन नहीं है कंडीशन में, तब उस कंडीशन में उसे लीचिंग जोन कह सकते हैं, लीचिंग रिजीम कह सकते हैं। इसका नाम याद रखना है, टेक्सोनॉमिकली से हम उडिक या यूडिक, वो आपका प्रोनाउंसिएशन सबका अपना प्रोनाउंसिएशन है, तो यूडिक हम देख सकते हैं इसे SOIL MOISTURE REGIME कह सकते हैं। तो तीन अभी आपने समझ लिए कौन कौन से soil moisture regime, aquic, aridic और Udic. अब हम देखेंगे कि जो एरिडिक और हम देख रहे हैं Udic, हम जो मेन SOIL MOISTURE REGIMES देख रहे हैं, इनके बीच में पार्शियली हम देख रहे हैं लीचिंग रेजीम्स भी देखे जाते हैं, जो जिनके अंदर कंप्लीट लीचिंग भी नहीं हो रही और कंप्लीट इवेपोट्रांसपायरेशन भी नहीं हो रहा, मतलब दो बीच के रेजीम्स और रह जाते हैं इनके बीच में जो और पढ़े जाते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड में अब उन दो रेजीम्स के बारे में और बात कर लेते हैं। तो टोटल कितने हो जाएंगे फिर, पांच SOIL MOISTURE REGIMES हो जाएंगे। ओके, तो चलिए अब बचे हुए दो SOIL MOISTURE REGIME के बारे में फटाफट से बात कर लेते हैं, जो कि क्या है, Ustic और Xeric। अब Ustic और Xeric को देखो मैंने यहाँ इस तरह से रिप्रेजेंट किया है कि जो आपने पढ़ा नॉन लीचिंग जोन या नॉन लीचिंग रेजीम जो कि क्या था, एरिडिक, और जो दूसरा पढ़ा Udic जिसमें अच्छे से लीचिंग हो जाती है, तो जिसमें अच्छे से हो जाती है जिसमें बिल्कुल नहीं होती है, तो उनके बीच में partially leaching soil moisture regimes देखे जाते हैं। उनके बीच में का मतलब ये हो गया कि उनके अलावा, मतलब जो ना कम्प्लीटली नॉन लीचिंग है, जो ना कम्प्लीटली फुल्ली लीच्ड है, है ना, तो उनके बीच की कंडीशंस को हम Ustic और Xeric के रूप में पढ़ते हैं। ठीक है, Ustic मतलब जो है indicative of summer monsoon rain, जो किसको रिप्रेजेंट करता है, जहां समर मानसून रेन, जैसे इंडिया के अंदर भी आप जानते हैं कि मानसून जो मैक्सिमम हम देखते हैं साउथ वेस्ट की तरफ से जो मानसून होता है, है ना, तो या हम कह सकते हैं वो समर मानसून जो है उस कंडीशन में हम देखते हैं उसे Ustic या Ustic हम देख सकते हैं SOIL MOISTURE REGIME कहते हैं। और जो दूसरा है Xeric, जेरोफाइट वगैरह, जेरो मतलब आप समझते होंगे डेजर्ट कंडीशंस के रूप में हम देखते हैं। तो यहाँ जहाँ हम देख रहे हैं ज़्यादा बारिश नहीं होती, तो ज़्यादा बारिश नहीं होती तो indicative of winter rains, winter के अंदर बारिश आप भी जानते हैं लेस होती है as compare to the summer rains, है ना, तो विंटर रेन्स वाली कंडीशन में इसे Xeric हम देखते हैं SOIL MOISTURE REGIME कहते हैं। इन दोनों को भी आप अच्छे से याद रखें। और हम देख रहे हैं पार्शियल लीचिंग वाली कंडीशन हम कब कहते हैं, तब कहते हैं any month within an average precipitation of more than 50 millimetre is considered to be the S M C as partially moist. Partially moist हम तब कह रहे हैं जब 50 मिलीमीटर से ज़्यादा अगर किसी मंथ में बारिश हो रही है, तो उस कंडीशन में हम उसे क्या कह रहे हैं, एक तरह से मॉइस्ट कंडीशन कह रहे हैं, पार्शियली मॉइस्ट कंडीशन कह रहे हैं, ठीक है ना। तो आप इसे भी एक लाइन को याद रख सकते हैं। और जो बिल्कुल याद रहनी ही रहनी चाहिए, द मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है वो ये है कि the soil moisture regime map of India, अगर इंडिया का Soil Moisture Regime मैप अगर हम देखें, shows that the India is dominantly represented by, India को, इंडिया के अंदर कौन सा सबसे ज़्यादा डोमिनेंट रेजीम देख सकते हैं हम, तो वो Ustic है। Ustic जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे मेंशन करके बताया था, समर मानसून रेन्स के अंदर जैसे इंडिया के अंदर आती हैं, तो उस हिसाब से Ustic जो है वो सबसे ज़्यादा रेजीम के रूप में देखा जा सकता है। कवरिंग ऑलमोस्ट थ्री फोर्थ और सेवेंटी टू परसेंट, जो लगभग Soil Moisture Regimes हैं उनमें सबसे ज़्यादा या सेवेंटी टू परसेंट कौन सा है तो हम देख रहे हैं, या थ्री फोर्थ पोर्शन, थ्री फोर्थ हम देख रहे हैं Soil Moisture Regime कौन है, तो वो क्या है, Ustic है, फॉलोड बाय Aridic, उसके बाद अगर कोई है तो वो है Aridic जो कि सिक्सटीन परसेंट है, और उसके बाद अगर कोई है तो वो है Udic जो कि ट्वेल्व परसेंट है। तो इन तीनों का सीक्वेंस भी याद रखें, हो सकता है एग्जाम में पूछ लें कि Ustic, Aridic and Udic, Ustic, Aridic and Udic, U A U ऐसा हो गया है ना। तो वो अपने मन से आप जो भी ट्रिक बनाना चाहें, लेकिन अच्छे से आप इसे याद ज़रूर रखें कि सबसे ज़्यादा डोमिनेंट कौन सा है, Ustic है। ओके, तो इस तरह से हमने बात कर ली Soil Moisture Regimes के बारे में। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट फटाफट से बात कर लेते हैं Soil Temperature Regimes के बारे में। ओके, तो चलिए फटाफट से अब बात कर लेते हैं Soil Temperature Regimes के बारे में। Soil Temperature Regime in short में एस टी आर कह सकते हैं। The temperature range from 5 degree Celsius to 35 degree Celsius is important in determining the degree of biological and chemical activities. क्या बड़बड़ बड़बड़ बोल गया मैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि 5 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस का ये जो रेंज होती है टेम्परेचर की, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि 5 डिग्री सेल्सियस से कम पर भी प्लांट की ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाएगी, उसका जर्मिनेशन नहीं हो पाएगा सीड्स का, और मतलब कंडीशन सही नहीं होंगी प्लांट ग्रोथ के लिए। और 35 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा अगर टेम्परेचर हो जाए तब भी प्लांट ग्रोथ कहीं ना कहीं इफेक्ट होती है, बुरी तरह से इफेक्ट होगी। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि वो भी कंडीशन हमारे लिए अच्छी नहीं है। तो ये जो रेंज है 5 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस की, तो ये रेंज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो हम कह रहे हैं किस लिए, क्योंकि उसमें बायोलॉजिकल और केमिकल एक्टिविटीज़ अफेक्ट होती हैं and physical processes in the soil, और फिजिकल प्रोसेस जो soil में हो रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं इफेक्ट होते हैं, and hence are important in the soil classification system. और इसीलिए हम देख रहे हैं टेम्परेचर एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है हमारे लिए Soil Classification सिस्टम के लिए, है ना। Soil Classification सिस्टम में टेम्परेचर को भी जगह देना इसलिए ज़रूरी है।
तो हम देख रहे हैं in all there are six soil temperature regimes. कितने हैं? छः हैं टोटल, छः यानी सिक्स हैं। तो इसमें हम देख रहे हैं किसके बिहाफ पे हमने किस बेसिस पे इन्हें छः पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो हम देख रहे हैं मास्ट। मास्ट क्या है यहाँ पे? The mean annual soil temperature. Mean का मतलब आप समझते हो कि एवरेज, एनुअल का मतलब आप समझते हो पूरे साल भर में, यानी एनुअल पूरे साल भर का, साल भर का क्या एवरेज रहा SOIL TEMPERATURE का, तो उसे हम मास्ट यानी एम ए एस टी के रूप में समझते हैं। तो ये एम ए एस टी जो है इसके बिहाफ पे हम छः main soil moisture temperature regimes को याद रखते हैं, जिसमें से पहला है परजेलिक, परजेलिक या परगेलिक जो भी मन करे बोलो। दूसरा है क्राइक या फ्रिजिड, क्राइक कोई फ्रिजिड कहा है। तीसरा है मैसिक, चौथा है थर्मिक, पांचवा है हाइपरथर्मिक और लास्ट वाला है मेगाथर्मिक, है ना। तो लास्ट वाले थर्मिक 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 है, है ना। फोर्थ कौन सा है? Thermic, fifth one is hyperthermic and last one is megathermic. Okay, तो इसे आप याद रखें। अब इसके बाद एक अच्छी चीज़ जो इंपॉर्टेंट आपको याद रखनी है कि the prefix iso is used. अब इन सभी के अंदर, वैसे तो मेनली इन लास्ट फाइव के अंदर हम काम में लेते हैं कि आइसो प्रीफिक्स यूज़ किया जाता है। प्रीफिक्स मतलब जो आगे यूज़ किया है ना, isocryic, isomesic, mesic, isothermic, iso hyperthermic, iso megathermic. Iso word हम इसके आगे लगा सकते हैं। कब लगा सकते हैं? When the difference between the mean summer and mean winter is less than five degree Celsius. ये जो मीन निकाला है, है ना, वो समर्स का मीन और विंटर्स के टेम्परेचर का मीन, मतलब एवरेज मीन, उनका डिफरेंस अगर पाँच डिग्री सेल्सियस से कम है, पाँच डिग्री सेल्सियस से कम है, तो मतलब ऐसी कंडीशन ज़्यादा सर्दियों वाली कंडीशंस हो गई ना, कि भाई विंटर और समर का जो टेम्परेचर का डिफरेंस है वो पाँच डिग्री सेल्सियस से भी कम है, तो मतलब कहने का मतलब सिमिलर सी कंडीशन से ज़्यादा ठंडी ज़्यादा रहती है वहाँ पे, है ना, तो विंटर ज़्यादा रहते हैं, ऐसा हम सोच सकते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ उसके लिए हम आइसो टर्म यूज़ करेंगे वहाँ पे, है ना। इन सभी जो हम कह रहे हैं SOIL MOISTURE REGIMES है, इनके आगे नाम के आगे आइसो जुड़ जाएगा। कब जुड़ जाएगा इसे याद रखिएगा, पाँच डिग्री सेल्सियस से कम अगर टेम्परेचर डिफरेंस है तो। कौन सा temperature difference? Mean temperature difference. कब कब का? समर और विंटर का। याद रहेगा, ये याद रहना चाहिए क्योंकि ज़रूरी है। अब नेक्स्ट स्लाइड में हम जानेंगे SOIL MOISTURE TEMPERATURE REGIMES ही जो आपको मैंने छः बताए, इनके ये मास्ट वैल्यूज़ जो है, है ना, M A S T values क्या है, इनको और अच्छे से याद रख लीजिएगा। ओके, तो एट लास्ट फटाफट से बात कर लेते हैं SOIL MOISTURE REGIMES कौन कौन से हैं। अभी आपको बताया मास्ट, मास्ट मतलब क्या बताया, मीन एनुअल SOIL TEMPERATURE। इसके बिहाफ पे हमने छः तरह से बांटा है कि भाई जीरो डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर रहता है, मतलब मीन एनुअल SOIL TEMPERATURE, साल भर का एवरेज टेम्परेचर अगर जीरो डिग्री सेल्सियस से भी कम है तो मतलब तो क्या हो गया, एकदम फ्रीजिंग कंडीशंस हो रखी हैं, है ना, तो फ्रॉस्ट वाली कंडीशंस कह सकते हैं। तो मतलब आपको मैंने पहले वीडियोस में भी बताया था, एंडोपैडॉन वाले वीडियो में बताया था कि जब जीरो डिग्री सेल्सियस से हमेशा अगर टेम्परेचर कम रहता है तो उस कंडीशन को अपन पर्मा फ्रॉस्ट कहते हैं, परमानेंट फ्रॉस्ट वाली कंडीशन कह देते हैं। तो means the permanent frost condition, तो उसमें पहला नाम याद रखना है परजेलिक। तो परजेलिक Soil Moisture Regimes किसके लिए यूज़ किया गया है, पर्मा फ्रॉस्ट कंडीशंस के लिए यूज़ किया गया है, याद रखिएगा। दूसरा हम देखते हैं जीरो टू एट डिग्री सेल्सियस रहता है कि भाई जीरो से तो ज़्यादा है लेकिन आठ डिग्री सेल्सियस से कम ही है, तो उसमें दो हमको नाम याद रखने हैं। पहला क्राइक है, क्रायोजेनिक, क्रायो वर्ड आपको याद होगा, है ना, क्रायो मतलब ठंड से रिलेटेड ही होता है कुछ, तो मतलब वेरी कोल्ड soil है और ज़्यादा ठंडी नहीं है, मतलब एट डिग्री सेल्सियस के आसपास, छः डिग्री सात डिग्री इस तरह से वार्मर है, क्राइक से ज़्यादा वार्मर है, तो उस कंडीशन में उसे फ्रिजिड कहा है। क्या कहा है, फ्रिजिड कहा है Soil Moisture Regime को। एट डिग्री सेल्सियस से फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस के बीच में है तब उसे मैसिक कहना है। पंद्रह से बाईस यानी fifteen to twenty five degree Celsius है, ट्वेंटी टू डिग्री सेल्सियस है तो उसे थर्मिक कहा है, और ट्वेंटी टू से ट्वेंटी एट डिग्री सेल्सियस है तो उसे हाइपरथर्मिक कहा है, और ट्वेंटी एट डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा टेम्परेचर रहता है, मीन एनुअल टेम्परेचर अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा रहता है तो उसे मेगाथर्मिक कहा है। क्या कहा है, मेगाथर्मिक कहा है। तो इस तरह से हमने जाना क्या मास्ट यानी मीन एनुअल soil temperature के बारे में कि ये किस तरह से काम में लिया गया है एस टी आर के लिए, ठीक है। और आपको मैंने बताया कि अगर mean annual temperature, mean summer temperature और मीन विंटर टेम्परेचर का डिफरेंस अगर पाँच डिग्री सेल्सियस से कम है, ये तो ज़्यादा वाली कंडीशंस है, पाँच डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है समर का और विंटर का मीन का, है ना, तो उस कंडीशन में ये नाम दिए हैं। लेकिन अगर पाँच डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है तब उस कंडीशन में, पाँच डिग्री सेल्सियस से कम है तब उस कंडीशन में इन सभी नामों के आगे एक आइसो वर्ड और यूज़ करना है। तो iso frigid, isomesic, isothermic, iso hyperthermic और आइसो मेगाथर्मिक, ठीक है, समझ आ गई होगी आई थिंक आपको ये सब बातें। तो इस तरह से आज हमने बात करी Soil Moisture Temperature Regimes के बारे में, तो उनके टाइप्स और उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें जो हैं मैंने आपको यहाँ बताई। इस कंटेंट का जो पीडीएफ फॉर्म है या ऐसी साइट्स के लिंक जहां आप इस टॉपिक को और अच्छे से पढ़ सकते हैं तो वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उसे आराम से चेक कर सकते हैं। साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि इस वीडियो को लाइक करने से इस चैनल को तो सपोर्ट मिलेगा ही, साथ ही इस चैनल की और भी जो वीडियोस होंगे यूट्यूब आपको शेयर करता रहेगा, तो आप इस चैनल से और अच्छे से जुड़ सकते हैं। तो इसी तरह की वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिएगा AGRICULTURAL STUDIES से।